नमस्कार दोस्तों, कहानियों की दुनिया में आपका स्वागत है। यहाँ आपको रोज़ नई नई पारिवारिक और सामाजिक कहानियाँ सुनने को मिलेंगी। हर कहानियों से आपको कुछ ना कुछ प्रेरणा और कुछ ना कुछ सीख मिलेगी, क्योंकि कहानियाँ हमारे समाज का दर्पण होती है और कहानियों के माध्यम से नित्य हमारे सामने नई नई चुनौतियाँ उजागर होती हैं, कुछ समाज की और कुछ परिवार की। हमारी आज की कहानी एक दिल को दहला देने वाले एक पिता के प्यार और त्याग की कहानी है। यह कहानी सुनकर आपकी आंखों से आंसू नहीं रुकेंगे। आज अपने अतीत में माँ बाप को याद करके स्वीटी बार बार रोती है, क्योंकि उसका सोचना है कि उसके माँ पापा ने अपनी इच्छाओं को दबाकर जितनी मेहनत, कुर्बानी व जान की बाजी लगाकर उसकी खुशियों, इच्छाओं, पढ़ाई लिखाई को पूरा किया, ये सब शायद कोई और माँ बाप कर ही न सकते थे। और बार बार वह यही कहती है, हे ईश्वर, अगले जन्म मोहे बिटिया ही कीजो। और इस तरह वह अपना अतीत याद करती है। स्वीटी एक मध्यम वर्गीय परिवार से थी, अपने माता पिता की इकलौती बेटी। आज वह स्कूल से अपना बारहवीं का रिजल्ट देखकर घर की तरफ चल दी। अपने स्कूल का नाम किया है, क्योंकि कई साल बाद कोई बालिका इतने अच्छे अंकों से पास हुई थी, इसलिए सारे अध्यापक और विद्यार्थी उसे मुबारकबाद दे रहे थे, किंतु उसके चेहरे पर कोई खुशी नहीं थी। वह हामी में सिर हिलाती और आगे बढ़ जाती। बस एक ही बात उसके आगे घूम रही थी कि आगे की पढ़ाई कैसे होगी। स्वीटी डॉक्टर बनना चाहती थी। पिता की कमाई से तो केवल घर ही चल पाता था। अच्छे स्कूल में पढ़ाने के लिए उसके माँ बाप ने बहुत पापड़ बेले हैं। यह स्कूल इंग्लिश मीडियम और इलाके में सबसे ऊंचा माने जाने वाला स्कूल है। खैर, वह सहमे कदमों से घर पहुंची तो मीरा, स्वीटी की मां ने उसे चूम लिया, क्योंकि उसकी सहेली रीता ने पहले ही खबर दे दी थी। माँ द्वारा चूमने पर बस वह हल्का सा मुस्काई और अपने कमरे की तरफ दौड़ गई। माँ उसके मन की बात जान गई कि वह क्यों उदास है। वह कितनी ही खुशी क्यों न दिखाए, माँ उसके मन को जान लेती थी। माँ ने सचिन बाबू, स्वीटी के पिता को फ़ोन पर बताया कि स्वीटी ने पूरे इलाके के स्कूलों में टॉप किया है, तो उनकी खुशी का भी ठिकाना न रहा। शाम को वह मिठाई का डिब्बा लेते आए और स्वीटी और उसकी मम्मी को बाहर रेस्टोरेंट में खाने के लिए बोलने लगी। स्वीटी पापा को बहुत प्यार करती थी, अतः वह भी खुश हो गई। स्वीटी एक समझदार लड़की थी। दो दिन बाद नाश्ते के समय उसने माता पिता से कहा कि वह मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेना चाहती है, डॉक्टर बनना चाहती है तथा कामयाब होकर माँ बाप की मदद और देखभाल करना चाहती है, जिसमें सफल होने पर वह अपने माँ बाप को वह सब खुशियाँ दे सकती है जिसे वह दूसरों के पास देखती थी।
पापा के चेहरे पर मुस्कान खेल गई। उन्होंने स्वीटी को गले से लगाकर कहा कि बेटा, जैसा तुम्हें उचित लगे करो, हम तुम्हारे साथ हैं। इसके बारे में हमें पता करके बता देना। दो दिन बाद स्वीटी ने बताया कि करीब पाँच लाख का खर्चा है। सब मिलाकर तीन महीने बाद एंट्रेंस, फिर काउंसलिंग, फिर दाखिला और फिर पढ़ाई, फिर ट्रेनिंग। हाँ कहकर सचिन बाबू ने सिर हिलाया। स्वीटी सोने चली गई। देर रात तक सचिन बाबू और मीरा देवी आपस में सलाह मशविरा करते रहे कि कहाँ से आएगा पाँच लाख, क्योंकि सचिन बाबू की तनख्वाह कुल बीस हजार प्रति माह थी। उस पर मकान का किराया, खाना पीना, किराया भाड़ा, उनके पास तो कोई चीज़ गिरवी रखने को भी न थी। डेढ़ महीना निकल गया, पता ही नहीं चला, किंतु कोई हल न निकल पाया। उधर स्वीटी भी अपने दोस्तों के साथ छुट्टियों तक खेलने खाने में व्यस्त थी। एक दिन सचिन बाबू अखबार पढ़ते हुए मीरा के पास आए। उनके चेहरे पर खुशी थी। अखबार दिखाते हुए बोले, मीरा ये देखो, पैसों का इंतज़ाम हो गया। मीरा ने आश्चर्य से उनकी तरफ देखा, फिर अखबार की तरफ, जिसमें एक अमीर आदमी को एक गुर्दे की ज़रूरत थी। उसके लिए वह पाँच लाख रुपए देने को तैयार था। अस्पताल से स्वस्थ होने तक का सब खर्चा उसका था। ब्लड ग्रुप सचिन बाबू से मैच हो गया था। मीरा ने कहा कि पागल हो गए हो क्या, पैसे के लिए जान पर खेलोगे? अब कुछ ना बोलना मीरा, तुम्हें मेरे जान की कसम, बच्ची की पूरी ज़िंदगी का सवाल है, और कोई उपाय भी तो नहीं है। फिर एक ही गुर्दा तो देना है, एक तो सलामत रहेगा। तुम स्वीटी को कुछ नहीं बताना, कहना कि पापा दफ्तर के काम से बाहर गए हैं। उस समय स्वीटी छत पर सो रही थी। मीरा की आंखों में आंसू थे, वह कुछ भी बोल नहीं पाई, क्योंकि सचिन ने उसे अपनी कसम दे दी थी। अगले दिन सचिन बाबू ने अपने दफ्तर में पंद्रह दिन के लिए अवकाश के लिए एप्लीकेशन दे दी और अगले दिन सुबह मीरा और स्वीटी से विदा लेकर दूर सफ़र के लिए निकल गए। स्वीटी को कुछ न बताया, सिर्फ कहा कि दफ्तर के काम से गए हैं। किंतु चुपके चुपके मीरा याद करके रोती रहती थी। पंद्रह दिन बाद जब सचिन वापस आया तो दरवाज़ा खोलते ही मीरा ने देखा कि सचिन बहुत कमज़ोर हो गए हैं। मीरा लिपट कर रोने लगी और स्वीटी भी गले लगते हुए पूछने लगी कि पापा, आपकी यात्रा कैसी रही? बहुत अच्छी बेटा, सचिन ने कहा। आप इतने कमज़ोर क्यों हो गए हो? स्वीटी ने पूछा। बेटा, काम काफ़ी था। सचिन ने मीरा की आंखों में झांका। मीरा की आंखों में अब भी आंसू थे। सचिन बाबू अब एक किडनी और दवाइयों के सहारे चल रहे थे। एक दिन स्वीटी ने पूछ ही लिया कि पापा, आप ये दवाइयाँ किस बीमारी की लेते हो?
तो सचिन ने टाल दिया कि नहीं बेटा, विटामिन और आयरन की बताई है डॉक्टर ने कमज़ोरी दूर करने के लिए। खैर धीरे धीरे सब नॉर्मल हो गया। स्वीटी ने कोर्स कर लिया था। अब वह छः माह की ट्रेनिंग भी कर चुकी थी और प्लेसमेंट के सहयोग से उसे अब एक बड़े अस्पताल में नौकरी भी मिल गई थी। कुल मिलाकर अब घर की माली हालत ठीक हो गई थी। पाँच साल गुजर चुके थे। अब स्वीटी एक डॉक्टर बन चुकी थी तथा एक ऊँचे पद पर सीनियर डॉक्टर थी। एक दिन सचिन बाबू गस खाकर ज़मीन पर गिर पड़े। मीरा चिल्ला कर भागी। स्वीटी उस समय हॉस्पिटल के लिए तैयार हो रही थी। वह भी दौड़ी। सचिन को उसी समय हॉस्पिटल में दाखिल करवाया गया, जहां स्वीटी कार्यरत थी। चेकअप होने के बाद डॉक्टरों की टीम ने पाया कि उनकी एक ही किडनी है, जो अधिक प्रेशर के कारण नाकाम होने की कगार पर है। इसके लिए ऑपरेशन एक दो दिन में ही होना ज़रूरी था, जिसमें किडनी बदलनी ज़रूरी है। स्वीटी के सामने तो अंधेरा ही छा गया, क्योंकि वह वहां पर सीनियर डॉक्टर थी, अतः उसे धैर्य रखना पड़ा तथा तुरंत डॉक्टरों की टीम ने इलाज शुरू कर दिया। स्वीटी को हैरानी हो रही थी कि एक किडनी कहाँ गई, जिसकी वजह से ये हाल हुआ है। वह डॉक्टरों को निर्देश देकर वार्ड में बैठी माँ के पास चल पड़ी। माँ उस समय जोर जोर से रो रही थी। माँ के पास पहुंचकर उसने पहला प्रश्न माँ से किया था कि माँ, तुम तो समझ गई होगी कि मैं तुमसे क्या पूछने आई हूँ। पापा का पुराना ऑपरेशन हो रखा है, एक किडनी नहीं है, जिसकी वजह से पापा की ये हालत है। पापा से दवाइयों के बारे में पूछती थी तो वो टाल जाते थे। माँ, अब तो तुम्हें ही बताना पड़ेगा। माँ, मैं एक डॉक्टर हूँ, मुझसे कुछ नहीं छुप सकता। दोनों की आंखों में आंसू थे। माँ ने केवल इतना ही कहा कि बेटी, मैं मजबूर थी। ऐसी क्या मजबूरी थी माँ कि तुम मुझे कुछ नहीं बता सकती थी? रोते हुए मीरा ने बताया। लेकिन अब तुम नहीं बताओगी तो तुम्हें मेरी कसम, स्वीटी बोली। नहीं बेटा, ये तूने क्या कर दिया? और मीरा दहाड़े मार मार कर रोने लगी। शांत होने पर मीरा ने कॉलेज में दाखिले से लेकर गुर्दे बेचने तक सारी बात स्वीटी को बता दी। स्वीटी सुन्न होकर सारी बात सुनती रही और सुनने के बाद धम्म से सोफे पर बैठकर रोने लगी। इतनी बड़ी बात हो गई और मुझे पता भी नहीं चला। धिक्कार है ऐसी पढ़ाई पर जो अपने पापा की जान पर खेल कर की जाए।
माँ, पापा ने तो आज तक मुझे कुछ भी मना नहीं किया, पर अगर इंतज़ाम नहीं हो पाया तो तू तो खुलकर मुझे बता सकती थी। मैं किसी अच्छी जगह कोई छोटी मोटी जॉब करके इंतज़ाम कर लेती, साथ ही पापा की मदद भी करती। माँ, मैं तो बच्ची थी, पर तू तो मुझसे भी छोटी बच्ची हो गई, कहकर स्वीटी फूट फूट कर रोने लगी।
माँ ने उसके कंधे पर हाथ रखा और कहा कि बेटी, जिस मकसद से तेरे पापा ने अपना अंग दान किया था वो मकसद अब पूरा हो गया है। अब तेरी बारी है बेटी, उनकी इस कुर्बानी को व्यर्थ मत जाने दे। तू डॉक्टर है, जो कर सकती है कर। तू मेरा चेकअप कर और मेरा गुर्दा पापा को लगा दे।
नहीं माँ, ऐसा नहीं हो सकता, तेरा ब्लड ग्रुप भी मेल नहीं खाता, मैं ही पापा को अपना गुर्दा दूंगी क्योंकि मेरा और उनका ब्लड ग्रुप एक ही है। अब मैं पापा को देख कर आती हूँ, काफ़ी देर हो गई। ये कहकर स्वीटी चली गई। साथ वाले बिस्तर पर एक मरीज सुरेंद्र जो ब्रेन ट्यूमर से पीड़ित था, वह काफ़ी देर से उनकी बातें सुन रहा था। उसने मीरा को पास बुलाया और बोला कि बहन एक बात सुनो, मैं जिंदा लाश हूँ, इस बच्ची को तो पता है मुझे ब्रेन ट्यूमर है, चंद दिनों या घंटों का मेहमान हूँ। अगर मेरा एक भी गुर्दा भाई साहब के काम आ जाता है तो मैं ये समझूंगा कि मेरी ज़िंदगी सफल हो गई। मेरा कोई नहीं है, इस बहाने मुझे तुम्हारे रूप में बहन मिल जाएगी। मीरा कुछ बोलने वाली थी कि उस सज्जन ने रोक दिया और कहा कि बहन मना मत करना, बच्ची को बोले कि तैयारी करे, मैं ऑपरेशन के लिए साइन करने को तैयार बैठा हूँ। बहन मरने से पहले तुम मुझे राखी बांध देना और अपने हाथों के गर्म गर्म आलू के पराठे खिला देना, जो मेरी बहन बहुत पहले करती थी, उसकी कैंसर से मौत हो गई। ये कहकर वह सज्जन रो पड़ा। मीरा ने उसके आंसू पोंछे और स्वयं भी रोने लगी। बोली, नहीं भैया, तुम्हें कुछ नहीं होगा। नहीं बहन, मेरे पास वक्त बहुत कम है, मेरी मौत अटल है। अब स्वीटी पापा को देखकर वापस आ गई थी। मीरा ने स्वीटी की तरफ देखा तो स्वीटी ने हामी भर दी कि हाँ माँ, इनका केस बहुत क्रिटिकल है। शाम को मीरा मुँह बोले भाई के लिए राखी और आलू के पराठे भी लेकर आई। पहले मीरा ने भाई को राखी बांधी, दोनों के आंसू एक साथ छलक उठे और दोनों गले लगकर खूब रोए। स्वीटी पास ही खड़ी थी, बोली, मामा जी मुझे नहीं पता था कि ऐसे मोड़ में मेरी मामा से मेरी भेंट होगी, क्योंकि मम्मी के भी कोई भाई नहीं है। सब रो रहे थे। फिर सबने साथ साथ खाना खाया। आलू के पराठे मेरी पसंद के हैं, जो मेरी बहन मुझे बड़े चाव से अपने हाथ से खिलाती थी। ऐसा कहकर उसने मीरा का हाथ पकड़कर पराठे अपने मुंह में ले लिया। इस तरह कहकर हंसने लगा। खाना खाने के बाद सब बातें करते रहे और वे एक दूसरे के बारे में जानते रहे। अब रात के बारह बज चुके थे। सुरेंद्र बोले कि स्वीटी बेटा, जाओ ऑपरेशन के कागज़ ले आओ, मैं अपनी किडनी भाई साहब के नाम लिख दूं, क्योंकि मेरा ब्लड ग्रुप भी ओ पॉजिटिव है, इसलिए कोई दिक्कत नहीं होगी। न चाहते हुए भी स्वीटी को वो पेपर लाने पड़े और सुरेंद्र ने पेन और पेपर पकड़कर लिखना शुरू किया। माँ पास की कुर्सी पर किताब पढ़ रही थी और स्वीटी सुरेंद्र के सिरहाने के पीछे खड़ी उनके लिख चुकने का इंतज़ार करने लगी।
काफ़ी देर हो गई। जब स्वीटी ने पूछा, मामा जी आपने लिख लिया? कोई जवाब नहीं आया तो स्वीटी ने उन्हें हिलाकर दोबारा पूछा। हिलाने पर वो एक और लुढ़क गए। उनके प्राण पखेरु उड़ चुके थे। शायद उनके प्राण इस भले कार्य के लिए ही अटके हुए थे। माँ और स्वीटी दोनों रोने लगी। माँ उन्हें संभालने लगी तो स्वीटी दौड़ी विशेषज्ञ डॉक्टर को बुलाने।
डॉक्टर ने आकर तुरंत उनकी मौत की पुष्टि कर दी। स्वीटी और माँ ने पूरे सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार करवाया। स्वीटी ने कागज़ खोलकर देखे तो उन्होंने एक नहीं दोनों किडनी पापा के नाम लिख दी थी। साथ में एक पत्र भी था कि मैं एक लावारिस की तरह अस्पताल में पड़ा था, जहां मुझे पूरा परिवार, बहन बहनोई और भांजी मिल गए। जीने के लिए प्यार के दो पल ही काफ़ी हैं। मैं ऊपर जाकर सचिन जी के लिए भगवान से दुआ मांगूंगा। आज स्वीटी के पापा स्वस्थ हैं, जो कि उन सज्जन की मेहरबानी है। सच कोई ऐसा मिल जाता है जो अपनों से भी बढ़कर होता है। जब भी उनकी याद आती है तो स्वीटी और उसकी माँ सुरेंद्र की कुर्बानी को याद करके श्रद्धांजलि के रूप में आंसू बहाने लगती हैं। दोस्तों, सच ही कहा गया है कि माता पिता का कर्ज कोई भी नहीं चुका सकता है। भगवान ने बच्चों को माता पिता के रूप में ऐसा वरदान दिया है जो बच्चों के सुख दुख में साए की तरह उनके साथ रहते हैं। जिन बच्चों के माता पिता होते हैं, जिन बच्चों को हर ज़रूरत उनके मांगने से पहले पूरी हो जाती है। शायद वे नहीं समझे, लेकिन इसकी कमी आप उनसे पूछिए जिन बच्चों के पास माता पिता नहीं होते हैं। यह कहानी आपको कैसी लगी, आप हमें अपनी राय comment ज़रूर करिएगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like, share and channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं अगली कहानी में।